सब कुछ ऑल इज वेल है। आपको बता दें कि इंडिया गठबंधन की बैठक तो खत्म हो गई, लेकिन कहीं ना कहीं जो खबरें सूत्रों के हवाले से निकल कर आ रही है कि nitish kumar जो है इंडिया गठबंधन से नाराज है, क्योंकि जिस तरीके से लगातार ये खबरें आ रही थी कि प्रधानमंत्री का उम्मीदवार nitish kumar को बनाने की लगातार जदयू के तरफ से दबाव बनाया जा रहा था। ऐसे में कहीं ना कहीं इंडिया गठबंधन की बैठक जैसे ही खत्म हुई तो nitish kumar तुरंत बाहर निकल गए। कहीं ना कहीं इसको लेकर अब जो है लालू प्रसाद यादव ने खंडन कर दिया है। राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव ने कहा कि कुछ मीडिया के लोग बिके हुए हैं भाजपा के द्वारा, इसलिए उन लोग कुछ भी करोगे तो उल्टा ही चलाएंगे, वो उनका कह उनका उनके ऊपर दबाव है और इस तरह की खबरें जो है कुछ मीडिया में चल रही है। लेकिन ना तो nitish kumar नाराज है और ना ही इंडिया गठबंधन में कोई गड़बड़ी है। इंडिया गठबंधन में सब कुछ ऑल इज वेल है। वहीं ललन सिंह इन दिनों लालू प्रसाद यादव से बेहद करीब हो चुके हैं और इसको लेकर जो है कार्यकारिणी और परिषद की जो बैठक होने वाली है 29 दिसंबर को, उसमें राष्ट्रीय अध्यक्ष को बदला जाएगा। ये खबरें सूत्रों के हवाले से है। लेकिन इस खबर, इस बयान को लेकर जो है लालू प्रसाद यादव ने साफ कर दिया, कहा कोई नाराजगी नहीं है, सब कुछ ऑल इज वेल है, जल्द ही सीट बंटवारे पर भी तय हो जाएगा। 15 दिनों के अंदर सीट बंटवारे भी होंगे। ऐसे में राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव दिल्ली में हैं और दिल्ली में उन्होंने पत्रकारों के सवालों के जवाब दिए। क्या कुछ कह रहे हैं राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव, पहले वो हम आपको सुनाते हैं।
इंडिया गठबंधन की जो बैठक हुई बहुत पॉजिटिव हुई और कॉर्डियल एटमॉस्फेयर में हुआ।
जी। हम्म।
और ये मीडिया के जो लोग हैं बिके हुए हैं एकदम नरेंद्र मोदी से, चाहे जो भी हम लोग तय करें उन ये उनका तय है कि उल्टा बात बोलना, उल्टा प्रोजेक्ट करना। कोई भी ये कहा गया उसमें कि लालू प्रसाद और nitish kumar दोनों नाराज है, बैठक से उठ कर चले गए। बैठक खत्म हो गई, सब आदमी प्रेस कॉन्फ्रेंस में नहीं जाता है।
हम्म।
जो लोग है कम ही लोग जाते हैं, जो बोलना है और जो बात हुई वो सब बात बोला गया।
जी।
अब अब ये तय ये हो चुका है कि एकदम सीट का बंटवारा जल्दी से कर देना है और आगे इसको आगे तेज़ी से बढ़ाना है। ये बिल्कुल हाँ ठीक बोले हैं।
ललन सिंह कह रहे हैं पंद्रह बीस दिन में हो जाएगा बंटवारा सीटों का।
ये इतना तेज़ी से nitish kumar जी और हम लोग कोई नाराज़ नहीं है, सब लोग एकजुट होकर के हम लोग काम कर रहे हैं।
सर सुशील मोदी कह रहे हैं कि लालू यादव से ललन सिंह की दोस्ती बढ़ गई है इसलिए nitish kumar हटाना चाहते हैं ललन सिंह को राष्ट्रीय अध्यक्ष से।
उनतीस तारीख को जेडीयू कार्यकारिणी की बैठक परिषद की बैठक बुलाएँगे।
सब फालतू फालतू ये सब बात है, चलो।
सब ठीक है सर?
तो आपने सुना साफ शब्दों में राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव ने nitish kumar की नाराजगी वाले बातों पर इनकार किया और कहा कि सब कुछ ऑल इज वेल है, कुछ पत्रकार कुछ चैनल बिके हुए हैं, इसके वजह से इस तरह की खबरें चलवाई जा रही है और भाजपा के द्वारा चलवाई जा रही है। न, अगर अच्छा भी कर रहे हैं तो उसे खराब दिखाने की दबाव बनाया जा रहा है। ऐसे में राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव ने इसको लेकर साफ तौर से खंडन भी कर दिया। ऐसे ही तमाम खबरों के लिए आप बने रहे live India Har Pal के लिए।